एवरीवन, स्वागत है फिर से एक नए वीडियो में। तो दोस्तों आज का वीडियो या Static gk का होगा, जो rojgar with ankit sir का एक बुक आया है मार्केट में, जो इसमें 400 प्रश्न स्टैटिक का दिया हुआ है। तो उसी को हम पार्ट बाय पार्ट करके देखेंगे, 100 प्रश्न देखेंगे आज। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है कि सप्तरथ मंदिर कहाँ स्थित है? सप्तरथ मंदिर कहाँ स्थित है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा महाबलीपुरम में। कहाँ है? महाबलीपुरम में। अगला प्रश्न है कि स्वामीनारायण मंदिर यानी अक्षरधाम कहाँ स्थित है? तो जो अक्षरधाम मंदिर है यह आपका स्व-, स्वामीनारायण मंदिर, यह इसका सही उत्तर हो जाएगा गांधीनगर, गुजरात में। और अगला प्रश्न है कि ब्लैक पैगोडा के नाम से कौन सा मंदिर प्रसिद्ध है? तो ब्लैक पैगोडा के नाम से जो प्रसिद्ध मंदिर है वह कोणार्क का सूर्य मंदिर है, जो कहाँ है? उड़ीसा में है, उड़ीसा में स्थित है। अगला प्रश्न है कि खजुराहो के मंदिर किस राज्य में स्थित है? जो खजुराहो के मंदिर है वह मध्य प्रदेश के छतरपुर में है, मध्य प्रदेश के छतरपुर में स्थित है, जो 1000 वर्ष पुराना है, जो 1000 वर्ष पुराना है, जिसको चंदेल शासकों के द्वारा बनवाया गया था, जिसको चंदेल शासकों के द्वारा बनवाया गया था। अगला प्रश्न है कि किस नगर में ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह है? किस नगर में ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा अजमेर में। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह कहाँ है? तो अजमेर में है। अगला प्रश्न है कि तिरुपति मंदिर किस राज्य में स्थित है? तिरुपति मंदिर, तो तिरुपति मंदिर यह आंध्र प्रदेश में स्थित है, आंध्र प्रदेश में। अगला प्रश्न है कि दिलवाड़ा मंदिर कहाँ स्थित है? दिलवाड़ा मंदिर कहाँ स्थित है? तो जो दिलवाड़ा का जो मंदिर है वह माउंट आबू में है, माउंट आबू राजस्थान में, माउंट आबू राजस्थान में है। अगला प्रश्न है कि होयसल, होयसलवाड़ा का प्रसिद्ध मंदिर कहाँ स्थित है? होयसलवाड़ा का प्रसिद्ध जो मंदिर है वह कहाँ स्थित है? तो यह हैलीबीडू में है, हैलीबीडू में है। चलिए अगला प्रश्न है कि कोणार्क, जिसे हिंदू वास्तुकला के अनुसार अद्भुत नमूनों वाला प्रसिद्ध सूर्य देवता का मंदिर कहा जाता है, वह किस राज्य में स्थित है? तो पहले भी बता चुके हैं, यह उड़ीसा राज्य में स्थित है। और अगला प्रश्न है कि कोणार्क का काला पैगोडा किस देवता को समर्पित है? तो यह सूर्य भगवान को यानी सूर्य देवता को समर्पित है। और वहां पर वहीं पूरी जो उड़ीसा में जो रथ निकाली जाती है वह भगवान जगन्नाथ की याद में या उन, उन्हीं के लिए निकाली जाती है। अगला प्रश्न है कि हिंदुओं के चार तीर्थ जिन्हें धाम कहा जाता है, चार धाम कौन कौन से हैं? तो जो चार धाम में कौन कौन आता है? तो एक है बद्रीनाथ, एक द्वारिका, एक पुरी, एक रामेश्वरम। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा बद्रीनाथ, द्वारिका, पुरी, रामेश्वरम, चार, इन्हीं को चार धाम कहा जाता है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं थोड़ा बड़ा कर देते हैं इसको, सुमेलित करना है। एक तरफ पीठ है, एक तरफ स्थान है। ज्योतिष पीठ, गोवर्धन पीठ, शारदा पीठ और श्रृंगेरी पीठ। तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा ज्योतिष पीठ जो है यह बद्रीनाथ में है, जो उत्तराखंड में है। गोवर्धन पीठ या पुरी उड़ीसा में है। शारदा पीठ या द्वारिका गुजरात में है और श्रृंगेरी पीठ जो है यह मैसूर कर्नाटक में है। तो इसको सामने सामने जो ऑप्शन दिया हुआ है सही है, तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि चूहों के मंदिर के नाम से कौन विख्यात है? चूहों के मंदिर के नाम से कौन विख्यात है? तो चूहों का मंदिर या करनी माता का मंदिर जो है उसको चूहों के मंदिर के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है कि सलीम शेख सलीम चिश्ती का दरगाह कहाँ स्थित है? शेख सलीम चिश्ती का दरगाह कहाँ स्थित है? तो यह फतेहपुर सीकरी आगरा में स्थित है। जो फतेहपुर सीकरी आगरा में है, लेकिन आगरा भी ऑप्शन है तो याद रखिएगा फतेहपुर सीकरी एक्यूरेट जगह ये याद रखना चाहिए। चलिए अगला प्रश्न है कि ढाई दिन का झोपड़ा कहाँ स्थित है? ढाई दिन का झोपड़ा जिसको कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा बनाया गया था, तो यह कहाँ स्थित है? तो ये अजमेर में है। ढाई दिन का झोपड़ा अजमेर में स्थित है। अगला प्रश्न है कि अपोलो सेकेंड पहला कृत्रिम उपग्रह जिससे मनुष्य चांद पर उतरा था किस वर्ष में प्रक्षेपित किया गया था? अपोलो सेकेंड पहला कृत्रिम उपग्रह जिससे मनुष्य चांद पर उतरा था किस वर्ष में प्रक्षेपित किया गया था? तो यह किया गया था उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में, और यही अपोलो सेकेंड से नील आर्मस्ट्रांग गया था। अगला प्रश्न है चांद पर कि भारत का सबसे बड़ा हिंदू मंदिर श्री रंगनाथ स्वामी मंदिर कहाँ स्थित है? श्री रंगनाथ स्वामी मंदिर कहाँ स्थित है? भारत का सबसे बड़ा हिंदू मंदिर है, तो यह कहाँ स्थित है? तो यह आपका तिरुचिरापल्ली में है, तिरुचिरापल्ली में है। अगला प्रश्न है कि मार्तंड सूर्य मंदिर किस राज्य में अवस्थित है? मार्तंडे का सूर्य मंदिर किस राज्य में अवस्थित है? तो यह जम्मू कश्मीर में है। मार्तंडे का सूर्य मंदिर जम्मू कश्मीर में है और एक उड़ीसा में है, एक आपका बिहार के औरंगाबाद जिला में है और एक मोढेरा गुजरात में है। मोढेरा का जो सूर्य मंदिर, मोढेरा का सूर्य मंदिर वह गुजरात में है। मोढेरा का सूर्य मंदिर गुजरात में है, मार्तंडे का सूर्य मंदिर जम्मू कश्मीर में है और एक सूर्य मंदिर कोणार्क में उड़ीसा में है और एक आपका सूर्य मंदिर देव बिहार के देव औरंगाबाद के देव में है। अगला प्रश्न है कि खजुराहो का खजुराहो के मंदिर का संबंध किस धर्म से है? खजुराहो के जो मंदिर है उसका संबंध किस धर्म से है? तो इसका जो देख लेते हैं चलिए ऑप्शन, तो इसका जो ऑप्शन हो जाएगा हिंदू धर्म और जैन धर्म दोनों से है। अगला प्रश्न है कि दिलवाड़ा का जो जैन मंदिर किस राज्य में अवस्थित है? दिलवाड़ा का जैन मंदिर किस राज्य में अवस्थित है? तो यह माउंट आबू राजस्थान में स्थित है। अगला प्रश्न है कि कामाख्या मंदिर भारत के किस आधुनिक राज्य में स्थित है? कामाख्या जो मंदिर है वह आपका वो असम राज्य, असम राज्य में स्थित है।
अगला प्रश्न है कि द्वारिकाधीश मंदिर कहाँ स्थित है? द्वारिकाधीश मंदिर कहाँ स्थित है? तो जो द्वारिकाधीश मंदिर है यह गुजरात में स्थित है। अगला प्रश्न है कि कौन सा मंदिर माउंट आबू पर्वत पर स्थित नहीं है? ऑप्शन है विमल मंदिर, तेजपाल मंदिर, विश्वनाथ मंदिर और वास्तुपाल मंदिर। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा विश्वनाथ मंदिर। अगला प्रश्न है कि श्री श्री वर्धन वरदराजन का मंदिर जिसको कांचीपुरम किस देवता को समर्पित है? तो यह किस देवता को समर्पित है? तो यह विष्णु भगवान को समर्पित है। अगला प्रश्न है कि भोज भोजशाला मंदिर की अधि अधिष्ठात्री देवी कौन है? तो अधिशास्त्री शास्त्री देवी कौन है? तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा भगवती। कौन हो जाएगा? भगवती सरस्वती। अगला प्रश्न है कि चित्रगुप्त स्वामी मंदिर जो सूर्य देवता को समर्पित है कहाँ स्थित है? तो चित्र चित्रगुप्त स्वामी मंदिर जो सूर्य देवता को समर्पित है कहाँ स्थित है? तो यह कांचीपुरम में है। कहाँ है? कांचीपुरम में। अगला प्रश्न है कि कौन सा स्थान ब्रह्मा का मंदिर तथा पशुओं को मेले के लिए प्रसिद्ध है? तो ब्रह्मा का एकमात्र मंदिर पुष्कर राजस्थान में लगता है और पशुओं के मेले के लिए भी प्रसिद्ध है। अगला प्रश्न है कि अंकोर वाट का मंदिर में स्थापित मूर्तियाँ, तो अंकोर वाट का मंदिर जो है उसमें स्थापित जो मूर्तियाँ है वह हिंदू देवताओं की है। और अंकोर वाट का मंदिर जो है सूर्यवर्मा द्वितीय के द्वारा बनवाया गया था, जो कंबोडिया में है। कहाँ है? कंबोडिया में है। और इसमें भगवान विष्णु की मूर्ति है, तो जो स्थापित मूर्ति है वह हिंदू देवताओं की है। अगला प्रश्न है कि जगन्नाथ मंदिर किस राज्य में स्थित है? जगन्नाथ मंदिर, तो जगन्नाथ मंदिर यह उड़ीसा राज्य में स्थित है, उड़ीसा राज्य में स्थित है। और अगला प्रश्न है कि वह त्रिमूर्ति जिसमें ब्रह्मा, विष्णु और महेश तीनों की मुखाकृति उत्कीर्ण है कहाँ अवस्थित है? इसमें ब्रह्मा, विष्णु और महेश तीनों की मुखाकृति उत्तीर्ण है, इनका जो उत्तीर्ण किया गया है वह एलिफेंटा की गुफाओं में किया गया है, एलिफेंटा की गुफाओं में किया गया है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस व्यक्तित्व जिस जिसे स्नेह भरे उपनाम नाइटिंगेल ऑफ इंडिया यानी भारत की स्वर कोकिला के रूप में जाना जाता है का फरवरी 2022 में निधन हो गया? तो तो भारत कोकिला सॉरी भारत कोकिला नहीं स्वर कोकिला, तो स्वर कोकिला लता मंगेशकर जी को कहा जाता है, लता मंगेशकर को कहा जाता है। वहीं भारत कोकिला सरोजिनी नायडू को कहा जाता है। अगला प्रश्न है कि Modi government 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 new surge of communalism पुस्तक के यहाँ आपका Modi government new surge of communalism पुस्तक के यहाँ लेखक बताना है, तो लेखक कौन है? तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा सीताराम येचुरी, सीताराम येचुरी के द्वारा यह पुस्तक लिखा गया है। अगला प्रश्न है कि ऑस्कर पुरस्कार 2019 2000 सॉरी 2009 में ऑस्कर 2009 में निम्नलिखित भारतीय संगीतकारों में किसे स्लम डॉग मिलेनियर में अपनी रचना के लिए सर्वश्रेष्ठ मूल गीत का पुरस्कार मिला? तो यह मिला था ए आर रहमान को।
अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा त्यौहार राजस्थान में मनाया जाता है? राजस्थान में इसमें से कौन सा त्यौहार मनाया जाता है? तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा बूंदी उत्सव यह राजस्थान में मनाया जाता है। बूंदी उत्सव राजस्थान में मनाया जाता है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसे आदिवासी नृत्य शैली गुसारी को जीवित रखने के लिए 2021 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया था? तो पद्मश्री से किसे सम्मानित किया गया था? तो यह कनक राजू को सम्मानित किया गया था, कनक राजू को। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित भारतीय लेखकों में किसे भारत के राष्ट्रवादी आंदोलन के दौरान प्रसिद्ध उपन्यास गोरा लिखा गया था? तो किसने गोरा उपन्यास लिखा है? तो गोरा उपन्यास रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा लिखा गया है, रविन्द्रनाथ टैगोर के। लेकिन वहीं आपसे पूछ दे कि गौरा पुस्तक, तो यह महादेवी वर्मा के द्वारा लिखी गई है पुस्तक। अगला प्रश्न है कि एक नाटक में नरेश ने कहा कि स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है और इसे मैं लेकर रहूंगा, यह नारा निम्नलिखित में से किस भारतीय सेनानी ने दिया था? तो यह जो सेनानी थे उनका नाम था लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक। अगला प्रश्न है कि सागा दावा, सागा दावा या तिहरा सौभाग्यशाली ब्लेस्ड महोत्सव भारत के किस राज्य में मनाया जाता है? सागा दावा या तिहरा सौभाग्यशाली ब्लेस्ड महोत्सव भारत के किस राज्य में मनाया जाता है? तो यह सिक्किम राज्य में मनाया जाता है, सिक्किम राज्य में मनाया जाता है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन तबला वादक नहीं था? तबला वादक इसमें से कौन नहीं था? तो रामदास शर्मा, रामदास शर्मा तबला वादक नहीं है, जबकि अहमद जान थिरकवा, किशन महाराज और जाकिर हुसैन यह सभी तबला बजाते थे। अगला प्रश्न है कि 2008 के बीजिंग ओलंपिक्स में किस भारतीय मुक्केबाज ने मुक्केबाजी बॉक्सिंग में मिडिल वेट वर्ग डिवीजन में कांस्य पदक जीता था? मिडिल वेट वर्ग में कांस्य पदक जीता था, तो उनका नाम है विजेंदर सिंह। अगला प्रश्न है कि यामिनी कृष्णमूर्ति किस शास्त्रीय नृत्य के लिए प्रसिद्ध है? यामिनी कृष्णमूर्ति किस शास्त्रीय नृत्य, यानी शास्त्रीय नृत्य आठ है जिसमें से वो क्या करती हैं? तो इनका जो सही उत्तर हो जाएगा भरतनाट्यम और कुचिपुड़ी। भरतनाट्यम और कुचिपुड़ी दोनों में महारत हासिल किए हुए हैं यामिनी कृष्णमूर्ति। चलिए अगला प्रश्न है कि जालियांवाला बाग हत्याकांड कहाँ स्थित है? जालियांवाला बाग हत्याकांड कहाँ अवस्थित है? तो यह अमृतसर पंजाब में है। जो इसका जो, जो घटना हुई थी तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी को। अगला प्रश्न है कि गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ अवस्थित है? गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ अवस्थित है? तो गेटवे ऑफ इंडिया मुंबई में है और इंडिया गेट तो दिल्ली में है। अगला प्रश्न है कि विश्व विश्वविख्यात रॉक गार्डन कहाँ है? विश्वविख्यात रॉक गार्डन कहाँ अवस्थित है? तो यह चंडीगढ़ में है। और अगला प्रश्न है कि शेरशाह का मकबरा कहाँ अवस्थित है? तो शेरशाह का मकबरा यह सासाराम में है। अगला प्रश्न है कि प्रसिद्ध पिंजौर गार्डन कहाँ अवस्थित है? पिंजौर गार्डन कहाँ अवस्थित है? तो पिंजौर गार्डन यह हरियाणा में स्थित है। और अगला प्रश्न है कि खुदा बख्श ओरिएंटल पब्लिक लाइब्रेरी कहाँ है? तो खुदा बख्श ओरिएंटल पब्लिक लाइब्रेरी यह आपका पटना में अवस्थित है। अगला प्रश्न है कि विनोबा भावे द्वारा स्थापित पौनार आश्रम किस राज्य में अवस्थित है? तो पौनार आश्रम विनोबा भावे द्वारा स्थापित किया गया था या किस राज्य में है? तो यह महाराष्ट्र में है। और अगला प्रश्न है कि प्रख्यात सांस्कृतिक केंद्र भारत भवन, तो भारत भवन जो है यह कहाँ है? तो यह भोपाल मध्य प्रदेश में है। अगला प्रश्न है कि पर्वतीय नगर मंसूरी किस राज्य में अवस्थित है? मंसूरी, तो मंसूरी जो है ना यह आपका उत्तराखंड में है, उत्तराखंड में। और अगला प्रश्न है कि डलहौजी पर्वतीय नगर, डलहौजी पर्वतीय नगर किस राज्य में अवस्थित है? तो ये भी आपका हिमाचल प्रदेश में अवस्थित है। और अगला प्रश्न है कि लेंसडाउन पर्वतीय नगर किस राज्य में है? लेंसडाउन पर्वतीय नगर किस राज्य में है? तो यह आपका उत्तराखंड में है। लेंसडाउन भी उत्तराखंड में है। अगला प्रश्न है कि आनंद भवन कहाँ अवस्थित है? आनंद भवन, तो जो आनंद भवन है यह आपका प्रयागराज उत्तर प्रदेश में है। अगला प्रश्न है कि शालीमार बाग और निशांत बाग कहाँ अवस्थित है? तो शालीमार बाग और निशांत बाग यह श्रीनगर में है। अगला प्रश्न है कि विवेकानंद रॉक मेमोरियल कहाँ अवस्थित है? तो विवेकानंद रॉक मेमोरियल जो है यह कन्याकुमारी में अवस्थित है। अगला प्रश्न है कि गारो हिल्स कहाँ अवस्थित है? गारो हिल्स तो यह मेघालय में है। गारो हिल्स यह मेघालय में अवस्थित है, मेघालय में। और यहाँ पर गारो हिल्स जो है ये यहाँ पर संतरा का उत्पादन ज़्यादा होता है। अगला प्रश्न है कि मुगल गार्डन राष्ट्रपति भवन भारत के राष्ट्रपति के आधिकारिक निवास में स्थित है। हर साल डैश में जनता के लिए खोल दिया जाता है। तो यह खोल दिया जाता है फरवरी व मार्च महीना में मुगल गार्डन को खोल दिया जाता है, मुगल गार्डन को खोल दिया जाता है। अगला प्रश्न है कि नौ नालंदा महाविहार किसके लिए विख्यात है? तो नौ नालंदा महाविहार किसके लिए विख्यात है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा पाली अनुसंधान संस्थान के लिए। और अगला प्रश्न है कि एतमाद उद्दौला का मकबरा आगरा में किसने बनवाया था? तो यह बनवाया गया था नूरजहां के द्वारा, जिसको मेहरुनिसा के नाम से भी जाना जाता है। अगला प्रश्न है कि विश्व का सबसे ऊंचा कहा जाने वाला विश्व शांति स्तूप बिहार में कहाँ अवस्थित है? तो बिहार में यह जानते हैं कहाँ है? तो यह राजगीर में है। कहाँ है? राजगीर में है। और अगला प्रश्न है कि सांची का महान स्तूप कहाँ है? तो सांची का महान स्तूप यह मध्य प्रदेश में है, मध्य प्रदेश में, जिसको अशोक के द्वारा बनवाया गया था, अशोक के द्वारा बनवाया गया था। अगला प्रश्न है कि उज्जैन का प्राचीन नाम क्या था? तो उज्जैन का प्राचीन नाम जो था यह अवंतिका था। क्या था? अवंतिका। और अगला प्रश्न है कि उत्तर प्रदेश में जैन एवं बौद्ध धर्मों का एक प्रसिद्ध तीर्थ स्थल का नाम बताना है। तो उत्तर प्रदेश में जैन एवं बौद्ध धर्मों का एक प्रसिद्ध तीर्थ स्थल है, उसका नाम है कौशाम्बी। क्या है? कौशाम्बी।
अगला प्रश्न है कि श्री अरबिंदो आश्रम कहाँ अवस्थित है? तो श्री अरबिंदो आश्रम जो है ना, यह आपका पुदुचेरी में है। और अगला प्रश्न है कि किस स्थान के खंडहर विजयनगर की प्राचीन राजधानी का प्रतिनिधित्व करते हैं? किस स्थान के खंडहर विजयनगर की प्राचीन राजधानी का प्रतिनिधित्व करते हैं? तो यह सही उत्तर हो जाएगा हम्पी, जो तुंगभद्रा नदी के किनारे स्थित है, तुंगभद्रा नदी के किनारे अवस्थित है। अगला प्रश्न है कि 2011 की जनगणना के अनुसार केरल की साक्षरता दर कितनी है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा छियानवे दशमलव दो प्रतिशत, यानी छियानवे दशमलव दो जीरो। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में कौन वस्तुतः गार्डन नहीं है? तो इसमें से सही उत्तर हो जाएगा हैगिंग गार्डन मुंबई में है, ईडन गार्डन या स्टेडियम है कोलकाता में है, और वृंदावन गार्डन मैसूर में है, और खुसरो गार्डन लखनऊ में है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि यह एक गार्डन नहीं है, यह एक स्टेडियम है जहां पर क्रिकेट का मैच होता है। अगला प्रश्न है कि भारत की सिलिकॉन घाटी कहाँ अवस्थित है? तो भारत की सिलिकॉन घाटी कहाँ अवस्थित है? तो चलिए इसका ऑप्शन हो जाएगा, तो भारत की सिलिकॉन घाटी बेंगलुरु को कहा जाता है, बेंगलुरु को कहा जाता है। और भारत की शांत घाटी कहाँ स्थित है? तो केरल में अवस्थित है। अगला प्रश्न है कि, कि निम्नलिखित में से कौन बराक ओबामा की, निम्नलिखित में से कौन बराक ओबामा की आत्मकथा का नाम है? तो बराक ओबामा ने अपनी आत्मकथा लिखी है, उस पुस्तक का नाम बताना है। तो इसका हो जाएगा dreams for my father a story of race of the inheritance. तो ड्रीम ऑफ my father यह बराक ओबामा की आत्मकथा है। चलिए अगला प्रश्न है कि भारत के किस राज्य में नटंजलि उत्सव मनाया जाता है? नटंजलि उत्सव मनाया जाता है तो यह नटंजलि जो उत्सव है यह तमिलनाडु में मनाया जाता है। तो दोस्तों आप लोग को यह वीडियो कैसा लग रहा है? वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा चैनल को, और दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। और यह एक Static gk है जिसमें आपको पूरा क्वेश्चन पूछा हुआ प्रश्न है जो Rojgar with ankit sir के द्वारा यह पुस्तक बनाया गया है। अगला प्रश्न है कि बोनालू देवी महाकाली की पूजा के लिए मनाया जाने वाला एक हिंदू त्यौहार है, यह निम्नलिखित में से किस राज्य में मनाया जाता है? बोनालू देवी, बोनालू देवी तो यह मनाया जाता है तेलंगाना राज्य में। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित भारतीय नर्तकियों में से कौन भारतीय इतिहास की पहली महिला थी जिन्हें राज्यसभा के सदस्य के रूप में नामित किया गया था? तो इनका सही उत्तर हो जाएगा रुक्मिणी देवी अरुंडेल, रुक्मिणी देवी अरुंडेल। अगला प्रश्न है कि पंडित रविशंकर को उन्नीस सौ सड़सठ में किस एल्बम के लिए ग्रैमी पुरस्कार दिया गया था? तो ग्रैमी पुरस्कार उन्नीस सौ अंठावन ईस्वी से दिया जा रहा है, जो संगीत के क्षेत्र में दिया जाता है। तो उस एल्बम का नाम आपको बताना है। तो इसका एल्बम रवि पंडित रविशंकर का एल्बम का नाम था West meets East, West meets Ind, sorry West meets East, यानी पश्चिम पूरब से मिला। अगला प्रश्न है कि वेटिंग फॉर अ वीजा निम्नलिखित में से किस व्यक्ति की आत्मकथा है? वेटिंग फॉर अ वीजा तो यह भीमराव अंबेडकर की है।
अगला प्रश्न है कि श्री ब्रह्मापुरीश्वर मंदिर भारत के किस राज्य में स्थित है? ब्रह्मापुरीश्वर मंदिर भारत के किस राज्य में अवस्थित है? तो यह तमिलनाडु में अवस्थित है, तमिलनाडु में। और अगला प्रश्न है कि माधवी मुदगल का संबंध भारत के किस शास्त्रीय नृत्य से है? माधवी मुदगल, तो माधवी मुदगल का जो संबंध है यह ओडिसी से है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस राज्य में गोंचा महोत्सव मनाया जाता है? गोंचा महोत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? तो जो गोंचा महोत्सव मनाया जाता है यह आपका छत्तीसगढ़ में मनाया जाता है, छत्तीसगढ़ में मनाया जाता है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में किस बंदरगाह को डायमंड हार्बर के नाम से जाना जाता है? तो डायमंड हार्बर के नाम से कलकत्ता को जाना जाता है, कलकत्ता बंदरगाह को जाना जाता है, कलकत्ता बंदरगाह को डायमंड हार्बर के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है कि आईसीसी क्रिकेट विश्व कप 2011 में इनमें से किस पशु को आधिकारिक शुभंकर बनाया गया था? तो आधिकारिक शुभंकर बनाया गया था हाथी को, आधिकारिक शुभंकर हाथी को बनाया गया था और हाथी भारत का विरासत पशु है। अगला प्रश्न है कि भारतीय निशानेबाज और स्वर्ण पदक विजेता अभिनव बिंद्रा की आत्मकथा पुस्तक का क्या नाम है? तो उनके पुस्तक का नाम है a shot at history, a shot at history. अगला प्रश्न है कि निशांगधी उत्सव भारत के किस राज्य में मनाया जाता है? निशांगधी उत्सव भारत के किस राज्य में मनाया जाता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा केरल राज्य में। निशांगधी उत्सव केरल में मनाया जाता है। अगला प्रश्न है कि प्रसिद्ध गीत ए मेरे वतन के लोगों मूल रूप से किसने के किसने लिखा है? किसने लिखा था? तो मूल रूप से किसने लिखा था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा कवि प्रदीप, लेकिन लता मंगेशकर के द्वारा गाया गया गाया गया था। अगला प्रश्न है कि पंथी नृत्य शैली का संबंध भारत के किस राज्य से है? पंथी नृत्य शैली, तो पंथी नृत्य शैली का जो संबंध है यह छत्तीसगढ़ राज्य से है। और अगला प्रश्न है कि चपचार कुट उत्सव भारत के किस राज्य में मनाया जाता है? चपचार कुट उत्सव भारत के किस राज्य में मनाया जाता है? तो यह मिजोरम राज्य में मनाया जाता है, मिजोरम राज्य में। अगला प्रश्न है कि गुरु बिपिन सिंह किस शास्त्रीय नृत्य शैली के लिए जाने जाते हैं? गुरु बिपिन सिंह किस शास्त्रीय नृत्य शैली के लिए जाने जाते हैं? तो इनका सही उत्तर हो जाएगा मणिपुरी। और हरिप्रसाद चौरसिया एक वादक है, तो हरिप्रसाद चौरसिया क्या बजाते हैं? तो हरिप्रसाद चौरसिया बांसुरी बजाते हैं। और अगला प्रश्न है कि खजुराहो के मंदिर मंदिरों की किस एक शानदार शैली का उदाहरण है? तो जो खजुराहो का जो मंदिर बना हुआ है यह मध्य प्रदेश के छतरपुर में है, तो यह बेसर शैली, इसमें नागर और द्रविड़ दोनों शैली का मिश्रण है, इसलिए यह बेसर शैली का एक उदाहरण है। बेसर शैली का एक, सॉरी, खजुराहो का मंदिर है ना, खजुराहो का जो मंदिर है यह आपका नागर शैली में है, क्योंकि जो उत्तर भारत में पड़ता है मध्य प्रदेश, और उत्तर भारत में मध्य प्रदेश में मतलब उत्तर भारत में जितना भी ज़्यादातर मंदिर का निर्माण हुआ है वह नागर शैली से हुआ है, और दक्षिण भारत में द्रविड़ शैली से। अगर दोनों का कॉम्बिनेशन होगा तब बेसर शैली होगा। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा नागर शैली दोस्तों।
अगला प्रश्न है कि total recall my unbelievably true life story किसकी आत्मकथा है? Total recall my unbelievably true life story किसकी आत्मकथा है? तो यह अर्नाल्ड स्वानजेगर के, अर्नाल्ड स्वानजेनेगर का यह आत्मकथा है। और अगला प्रश्न है कि 2000 भारत की 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य का जनसंख्या घनत्व 100 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में कम था? तो 100 में हो जाएगा आपका सिक्किम, सिक्किम। और अगला प्रश्न है कि भवाई किस भारतीय राज्य की पारंपरिक नृत्य नाट्य शैली है? भवाई, तो भवाई जो है ना यह गुजरात का है, गुजरात का। और अगला प्रश्न देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सी भारतीय मार्शल आर्ट है जिसकी उत्पत्ति आधुनिक केरल से हुई थी? तो आधुनिक केरल से, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा कलरी पयाटू। कलरी पयाटू जो है एक मार्शल आर्ट है जिसका जो उत्पत्ति है आधुनिक केरल से माना जाता है। और अगला प्रश्न है कि होजागिरी भारत के किस राज्य का एक लोक नृत्य है? होजागिरी, तो होजागिरी जो है ना यह त्रिपुरा राज्य का एक लोक नृत्य है होजागिरी। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन ओडिशा का पहला ओडिसी नर्तक नृत्यांगना है जिन्हें वर्ष 2000 ईस्वी में पद्म विभूषण पुरस्कार से सम्मानित किया था? तो 2000 ईस्वी में ओडिशा का पहला ओडिसी नर्तक या नृत्यांगना है जिन्हें वर्ष 2000 में पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था, तो उनका नाम है केलुचरण महापात्र, केलुचरण महापात्र। और अगला प्रश्न है कि द ग्रेट इंडियन नॉवेल पुस्तक के लेखक कौन है? द ग्रेट इंडियन नॉवेल पुस्तक के लेखक कौन है? तो इनका नाम है शशि थरूर। क्या है? शशि थरूर। अगला प्रश्न है कि अली अकबर खान का संबंध किस वाद्य यंत्र से था? अली अकबर खान, तो अली अकबर खान का संबंध यह सरोद वाद्य यंत्र से है। और अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन भारत का सबसे बड़ा स्तूप है? सबसे बड़ा स्तूप, तो इसमें सबसे बड़ा स्तूप का नाम है केसरिया स्तूप। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में कौन अपने नवीन दृष्टिकोण और कार्यों के साथ आधुनिक नृत्य की अवधारणा को भारत में लाने वाले लाने वाले या लाने वाली पहली व्यक्ति या व्यक्ति थी थे या थी? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा उदय शंकर। लाने वाले थे उदय शंकर। और राष्ट्रीय नृत्य शिरोमणि पुरस्कार 2022 में किसे सम्मानित किया गया? तो 2022 में राष्ट्रीय नृत्य शिरोमणि पुरस्कार जो था यह अपर्णा सतीशन को दिया गया, अपर्णा सतीशन। और अगला प्रश्न है कि ओनम प्रतिवर्ष मनाया जाने वाला एक हिंदू त्यौहार है जिसकी उत्पत्ति भारत के किस राज्य से मानी जाती है? तो यह केरल में मनाया जाता है। और अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा हवाई अड्डा अमृतसर में अवस्थित है? हवाई अड्डा अमृतसर में अवस्थित है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा श्री गुरु रामदास जी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। सौ प्रश्नों को हम लोग देखें।
कमेंट में बताइएगा दोस्तों कि आप लोग को ये 100 प्रश्नों का संग्रह कैसा लगा। और इसमें 400 प्रश्न है, 400 प्रश्न को करा दिया जाएगा। तो इसको ढेर सारा प्यार दीजिए आप लोग दोस्तों, और दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। और अगर अच्छा लगे तो कमेंट में करिएगा कि नहीं पूरा इसको कराइए, क्योंकि इसमें जितना भी प्रश्न है ये सभी पूछे हुए हैं। और यह ankit rojgar with ankit sir का यह एक बुक आया है मार्केट में, जिसका मार्केट में दाम एक सौ डेढ़ सौ रुपया है, ठीक है। और बहुत अच्छा से उसको सजाया गया है। तो अगर आप लोग Static gk को देखना पसंद कर रहे हैं तो एक बार कमेंट जरूर कीजिए।